बिस्मिल्य रह्मान रहाँ, अस्राम्यों क्लासिक्स, आज आपको उट्टो कलेक्चे नमबर 39 है, और बुकी बुक्स ओपन करेंगे, पेस्ट नमबर 138, सबक नमबर 9, गुल्स नोबर की कहानी, यहां से अलपासवानी आप लिखेंगे, अपनी सिवर का पिस पे वेरान तक, अलपासवानी कुमल करने के बाद आपनी आना है इसके जुर्ण की तरफ, अलपास एंट जुर्णी, नमबर 1 है साय मंदलाना, बलोच्यों की बस्तिम पर मोत का साय मंदला रहा था, पू का आलम होना, मतलब सनाटा चाना, सर्तियों की रातों में हर तरफ पू का आलम होता ह तान लगाना, नोजवान ने अलगोजे की तान लगाई, आदम जात, जंगल में कोई आदम जात ना था, कि कोई इंसान ना था, तम तमा उथना, गुसे से लाल पीला होना, गुसे से असक का चेहरे तम तमा उठा, होफ जदा होना, होफ जदा, बच्चा कुते को देख कर ह और फ्रदा हो गया मर्क जीदा स्नोबर ने मर्क जीदा निसीर को अर्ख पिलाग कर ठीक कर दिया मतलब सामके डसे हुए पो इंतिकाम की आग बरकना मतलब बदला लेना दुश्मिन के दिल में इंतिकाम की आग बरक रही थी तीर की तरह लगना बहुत जोर से लगना जहीरा का तंस स्नोबर के दिल पर तीर की तरह लगा फृष्टे अजल मौद का फृष्टा फृष्टे अजल के आने का वक्त मुकरर है कि मोत के फृरिष्ट के आने का वक्त बकरर है यह आपके अलफाज जुमले और अलफाज मानी बुक से देखे आप लिखेंगे और अलफाज जुमले यहां से देखे आप अपनी सिर्वर कॉपिस पर लिखेंगे और इनको याद करेंगे